नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए अनुपात समानुपात को कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर के आए हैं और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए देर ना करते हुए हम शुरू करते हैं दोस्तों। तो देखिए पहला प्रश्न आपका 9 और 25 का मध्य अनुपातिक ज्ञात कीजिए। अब इस तरह के प्रश्न में आपको कुछ करना नहीं है दोस्तों, एकदम सिंपल सा है। मध्य अनुपातिक जब भी आपको ज्ञात करने के लिए बोले तो आपको क्या करना है, ये संख्या लिखिए और गुना में लिख दीजिए, ठीक है। ये नौ गुणे पच्चीस और रूट डाल दीजिए। अब जब इसका रूट निकालेंगे, वर्गमूल निकालेंगे, तो इसका तीन आ जाएगा नौ का और पच्चीस का पाँच आ जाएगा और इसको गुना कर देंगे तो हमारा पंद्रह आंसर आ जाएगा। यही हमारा आंसर हो गया दोस्तों। तो सही आंसर क्या हुआ, तो ए नंबर। मध्य अनुपाती जब भी बोले तो जितना अंक रहे उसको गुना में लिखिए और रूट के अंदर कर दीजिए, वर्गमूल निकाल दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब दूसरा प्रश्न है आपका, देखिए क्या बोल रहा है, बारह और तीस का तृतीय अनुपाती ज्ञात कीजिए। अब आपसे तृतीय अनुपाती निकालने के लिए बोल रहा है दोस्तों, ठीक है। आज पूरा वीडियो वॉच कीजिए दोस्तों, इस तरह के प्रश्न में कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब है बारह है और तीस है, और यहाँ आपको बोल रहा है तृतीय अनुपाती ज्ञात करने के लिए, तो यहाँ लिखिए बारह अनुपात तीस। अब तृतीय अनुपाती बोल रहे हैं दोस्तों, तो यहाँ समानुपात का चिन्ह दीजिए और यही अंक यहाँ बढ़ जाता है दोस्तों, ठीक है। यहाँ आगे जो है तीसरा अंक यही बढ़ जाता है, ये तीस हो गया और चौथा अंक जो है हमारा क्वेश्चन मार्क आ जाएगा, ठीक है। अब अंदर अंदर गुना कीजिए और बाहर बाहर गुना कीजिए दोस्तों। अब बारह एक्स, ये बाहर बाहर गुना करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा बारह एक्स और अंदर अंदर गुना करेंगे तो तीस गुने तीस आ जाएगा, ठीक है। तो x बराबर क्या होगा, तीस गुने तीस और बटा ये बारह बटा में आ जाएगा। अब काट दीजिए दोस्तों, तीन चौके बारह और तीन दहिए तीस, इसको काटिए दोस्तों, तीन चौके बारह हो गया, तीन दहिए तीस हो गया, दो दूनी चार और दो पचे दस हो गया। उसके बाद काटिए दो से ये पंद्रह बार में कट जाएगा। तो अब कितना बचा दोस्तों, पंद्रह और पाँच, इसको गुना कर दीजिए और जब इसको गुना करेंगे हम तब पंद्रह पचे पचहत्तर आएगा दोस्तों, यही हमारा आंसर आ जाएगा। तो तृतीय अनुपाती क्या आया दोस्तों, तो ये पचहत्तर आया। सही आंसर क्या हुआ, बी नंबर। थोड़ा मेरा गला जाम है दोस्तों, इधर तबीयत ठीक नहीं चल रही है तो थोड़ा मेरा आवाज़ जो है सो दबी दबी आएगी, तो प्लीज़ आप लोग जो है सो अच्छे से सुनिएगा। चलिए ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं।
अब देखिए चौथे नंबर प्रश्न दोस्तों, चौथा नंबर प्रश्न बोल रहा है, सॉरी एक मिनट, वो दूसरा नंबर प्रश्न था दोस्तों, वो दूसरा नंबर था, ये तीसरा नंबर है। चलिए अब तीसरा नंबर प्रश्न आपका बोल रहा है दोस्तों, छः पाँच इक्कीस का चतुर्थ अनुपातिक ज्ञात कीजिए। अब चतुर्थ अनुपातिक ज्ञात करने के लिए बोल रहा है तो क्या करना है, देखिए दोस्तों छः है, उसके बाद क्या है, अनुपात का चिन्ह दीजिए, पाँच है, समानुपात का चिन्ह दीजिए, उसके बाद इक्कीस है। अब चतुर्थ अनुपाती चौथा अनुपात क्या है, या एक्स मान लीजिए। अब क्या है कि अंदर अंदर गुना हो जाएगा, ये अंदर अंदर गुना हो जाएगा और ये बाहर बाहर गुना हो जाएगा। अब जब इसको हम गुना करते हैं दोस्तों तो ये हमारा छः एक्स आ जाएगा बराबर पाँच गुने इक्कीस। उसके बाद एक्स बराबर क्या आएगा, पाँच गुने इक्कीस बटा ये छः बटा में आ जाएगा। अब काटे तीन दूनी छः और तीन सत्ते इक्कीस, अब कितना आएगा, तो देखिए सात पचे पैंतीस, पैंतीस बटा दो आया। और जब इसको काटेंगे दोस्तों तो कितना आ जाएगा, तो पैंतीस में दो से डिवाइड करेंगे तो सत्रह पॉइंट पाँच आ गया। यही हमारा आंसर आ गया दोस्तों। तो सही आंसर क्या हुआ, तो सी नंबर हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए चौथे नंबर प्रश्न दोस्तों, चौथा नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है आठ पाँच टू पॉइंट फाइव का प्रथमानुपाती ज्ञात कीजिए। अब प्रथम अनुपात ज्ञात करने के लिए आपसे बोला जा रहा है, तो प्रथम अनुपात इसमें नहीं दिया तो इसको x मान लीजिए, x अनुपात आठ समानुपात के चिन्ह दीजिए और ये पाँच आ जाएगा यहाँ पे, अनुपात 2.5। अब क्या है दोस्तों, ये अंदर अंदर गुना हो जाएगा और ये बाहर बाहर गुना हो जाएगा, तो हमारा कितना आ जाएगा 2.5x बराबर आठ गुने पाँच, और x बराबर क्या आएगा, तो आठ गुने पाँच और बटा में ये 2.5 आ जाएगा। अब इस पॉइंट को हटाए तो एक जीरो यहाँ पड़ जाएगा। अब ये 25 है, देखिए दोस्तों ये हमारा 25 है और ये हो गया 50, तो कितना हो जाएगा 25 दूनी 50 और ये गुना करेंगे आठ दूनी तो 16, तो हमारा कितना आंसर आया दोस्तों, तो सही आंसर आया 16। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब पांचवें प्रश्न को देखिए दोस्तों, पांचवा प्रश्न है हमारा, ए अनुपात बी बराबर सात अनुपात नौ तथा बी अनुपात सी बराबर एक अनुपात पांच हो तो ए बी सी बराबर क्वेश्चन मार्क। देखिए दोस्तों कैसे बनेगा, एकदम सिंपल सा ट्रिक है। आप अगर नॉर्मल तरीके से बनाइएगा तो ए अनुपात बी लिखिएगा, ये वाला लिखे, उसके बाद लिखिएगा बी अनुपात सी, तो बी के नीचे बी आएगा और ये सी लिख दिए, ठीक है। अब हमारा क्या है, इसको यहाँ आगे बढ़ा दीजिए दोस्तों, ये बी को यहाँ बढ़ा दीजिए और इस बी को इधर खाली है तो बी को यहाँ बढ़ा दीजिए, यही करना है दोस्तों। अब हम उसको लिखते हैं तो देखिए ए बी, बी बी और बी सी हो गया, तो सात नौ ये जो है तो पहले सात और नौ लिख दिए हम ए और बी के जगह, उसके बाद बटा में जो बी और सी लिखे थे तो इसका एक अनुपात पाँच है, तो यहाँ एक लिख दिए, देखिए यहाँ भी बी है और यहाँ भी है, तो बी के नीचे बी लिखे थे तो ये हमारा बी एक है देखिए, और सी हमारा पाँच है, तो ये एक लिख दीजिए और ये हमारा पाँच लिख दिए। अब हम इसको इधर बढ़ा देंगे, ये नौ इधर बढ़ा देंगे, इधर खाली है तो इसको एक यहाँ बढ़ा देंगे। अब इसको गुना कर दीजिए दोस्तों, तो नौ पचे पैंतालीस और ये नौ एकम नौ, उसके बाद सात को एक से गुना करेंगे तो सात, तो हमारा ए बी सी ये जो है ए बी और सी कितना आ गया, तो सात नौ और पैंतालीस आ गया दोस्तों। तो सही आंसर क्या होगा, तो सात नौ पैंतालीस, ए नंबर होगा दोस्तों। बस कुछ नहीं करना है दोस्तों, बस जहां खाली उसको उसके बगल वाले को आगे बढ़ा दीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए छठे नंबर प्रश्न दोस्तों, छठा नंबर प्रश्न है, देखिए ए बी, बी सी और सी डी, तो ए बी बराबर तीन अनुपात चार, बी सी बराबर पाँच अनुपात सात और सी डी बराबर आठ अनुपात नौ। तो आपसे पूछ रहा है ए अनुपात डी क्या होगा। आप अभी मैंने जिस तरीके तरीके को बताया उस तरीके से इसको बनाइएगा तो बहुत लंबा हो जाएगा, तो मैं आपको दूसरा तरीका बता रहा हूँ दोस्तों। ये ए और डी निकालने के लिए बोल रहा है आपसे, तो ए बटा डी लिख दीजिए, सॉरी ए ए डी लिख दीजिए, ठीक है, ए बटा डी लिख दीजिए। उसके बाद क्या कीजिए, ये है ए अनुपात बी, इसको लिखिए ए अनुपात बी, यानी बटा भी तो लिख सकते हैं इसको, गुने फिर क्या है बी अनुपात सी, तो बी बटा सी। उसके बाद क्या है दोस्तों, तो सी अनुपात डी, यानी सी बटा डी भी हम लिख सकते हैं इसको।
ये हम लिख दिए दोस्तों। अब क्या कीजिए, ए बटा बी यानी ए हमारा तीन है और बी हमारा चार है, तो तीन बटा चार हो जाएगा गुना में बी अनुपात सी, तो बी हमारा पाँच है, सी सात है, तो हम पाँच बटा सात भी लिख सकते हैं इसको, गुने सी अनुपात डी, तो सी बराबर आठ और डी बराबर नौ, तो हम इसको आठ बटा नौ लिखते रहे। अब इसको काट दीजिए दोस्तों, तो तीन तिया नौ ये कट गया, चार दूनी आठ ये कट गया दोस्तों, और कटेगा देखिए, और कटेगा कि नहीं, तो और हमारा नहीं कटेगा, तो ये पाँच दूनी दस आ गया, कितना आ गया तो दस, और ये सात है यहाँ पर, यहाँ तीन तो सात या इक्कीस, तो हमारा ए अनुपात डी क्या आ गया दोस्तों, ए अनुपात डी हम हमसे पूछा था, देखिए यहाँ पे, तो ए अनुपात डी कितना आ गया, तो दस अनुपात इक्कीस आया दोस्तों, कितना आया तो दस अनुपात इक्कीस, तो सही आंसर क्या हो गया, तो सी नंबर हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए सातवें नंबर प्रश्न दोस्तों, सातवां नंबर प्रश्न है, यदि एक्स वाई बराबर चार अनुपात पाँच हो तो five x five x minus three y अनुपात six x plus three y का मान ज्ञात कीजिए। अब हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं दोस्तों, एक्स बटा वाई, तो एक्स का मान चार है, वाई का मान पाँच है, ये चार है और ये पाँच है दोस्तों। अब इसको इसी पर बैठा दीजिए, अब इस पर बैठाते तो पाँच एक्स, तो पाँच गुने एक्स का मान कितना है, तो यहाँ चार है, ये चार है दोस्तों, तो गुने चार माइनस का चिन्ह दे, दे दीजिए, घटाव का चिन्ह, तीन थ्री गुने वाई, वाई पाँच है तो तीन गुने पाँच कर दीजिए, ये हो गया दोस्तों। फिर जो है छः एक्स, तो छः और एक्स का मान हमारा चार है, तो छः गुने चार कर दीजिए प्लस तीन गुने ये वाई का मान कितना है तो पाँच है, ये गुने पाँच कर दीजिए दोस्तों। अब इसको क्या कीजिए, पाँच चौके बीस हो गया, माइनस तीन पचे पंद्रह हो गया, ये हो गया। उसके बाद देखिए छः चौके चौबीस और जोड़ का चिन्ह पाँच तिया पंद्रह। अब इसको जोड़ दीजिए दोस्तों, बीस में पंद्रह गया तो पाँच आ गया, और चौबीस और पंद्रह को जोड़ दीजिए कितना आ जाएगा, उनचालीस, थर्टी नाइन आ जाएगा दोस्तों। तो सही आंसर हमारा क्या हुआ, तो पाँच अनुपात उनचालीस, थर्टी नाइन। तो सही आंसर क्या हुआ, डी नंबर हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं।
अब आठवें नंबर प्रश्न देखिए दोस्तों, आठवें नंबर प्रश्न बोल रहा है सत्रह अनुपात उन्नीस के प्रत्येक पद में से क्या घटाया जाए कि अनुपात पांच अनुपात सात हो जाए। अब घटाने के लिए बोल रहा है दोस्तों, चलिए एक मिनट इसको क्लियर कर लेते हैं। दोस्तों वीडियो को पॉज कीजिए आप लोग और बनाने का कोशिश कीजिए, देखिए आपसे बनता है या नहीं बनता है। तो सत्रह और ये बटा में उन्नीस लिख सकते हैं, घटाया जाए अन्य दोनों माइनस दे दीजिए, तो हम x को घटा देते हैं दोस्तों, दोनों में x को घटाए कि पाँच अनुपात सात आ जाए तो पाँच बटा सात आ जाए। अब क्या करेंगे, ये तिरछा गुना होता है, ये तिरछा जब भी बराबर रहेगा तिरछा गुना होगा दोस्तों, ठीक है। तो सत्रह को हम सात से गुना करेंगे तो एक सौ उन्नीस आ जाएगा, कितना आएगा तो एक सौ उन्नीस आ जाएगा, माइनस का चिन्ह दीजिए घटाओ का, और सात को एक से गुना करेंगे तो सात एक्स बराबर, अब पाँच को हम उन्नीस से गुना करेंगे, ये तिरछा गुना हो रहा है, तो पाँच को उन्नीस से तो उन्नीस पचे पंचानवे आ जाएगा, और माइनस का चिन्ह ये पाँच एक्स। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, ये हम इसको इधर ले जाते हैं तो माइनस इधर प्लस हो जाएगा, सॉरी एक मिनट दोस्तों, ये हम पाँच ये इधर ले आएंगे दोस्तों, तो पाँच एक्स ये बराबर के बाद माइनस इधर आए, आएगा, एक मिनट देख लेते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये हो जाएगा प्लस में, ये हो जाएगा माइनस में, तो ये हमारा आ जाएगा टू एक्स, कितना आ जाएगा टू एक्स। उसके बाद जो है इसको हम इधर ले आएंगे और इसको इधर ले आएंगे तो एक सौ उन्नीस में पंचानवे आपको घटा देंगे, और एक सौ उन्नीस में पंचानवे घटा देंगे तो चौबीस बचेगा दोस्तों। यहाँ माइनस का कोई माने मतलब नहीं है, ठीक है। अब x बराबर क्या हो जाएगा, तो टू से काट दीजिए इसको, तो कितना आ जाएगा बारह आ जाएगा दोस्तों। तो हमसे पूछ रहा था कि प्रत्येक पद में क्या घटाया जाए, तो हम x माने थे और x बराबर कितना आया दोस्तों, तो बारह, यही हमारा आंसर आ गया दोस्तों। तो सही आंसर क्या हुआ, तो सी नंबर हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब नौवें नंबर प्रश्न को देखिए दोस्तों, एक मिनट, नौवां नंबर प्रश्न दोस्तों, तीन अनुपात पांच के प्रत्येक पद में क्या जोड़ दे कि अनुपात दो अनुपात तीन हो जाए। तीन अनुपात पांच अब है थ्री बाई फाइव, ये पाँच लिख सकते हैं, तीन बटा पाँच इसको। इसे क्या जोड़ दें? तो एक्स जोड़ देते हैं। क्या जोड़ दें? तो एक्स जोड़ देते दोनों में, तो अनुपात क्या हो जाता है? दो अनुपात तीन हो जाता है। अब हमारा ये तिरछा गुना होता है दोस्तों, तिरछा गुना होता है तो ये तीन को तीन से गुना करेंगे तो हमारा नौ आ जाएगा, प्लस तीन को एक से गुना करेंगे तो थ्री एक्स, तीन एक्स, फिर ये दो को गुना करेंगे पाँच से तो दो पचे दस और प्लस दो एक्स ये आ गया दोस्तों। अब इसको इधर ले आएंगे तो थ्री एक्स में टू एक्स चल गया तो कितना बचेगा? एक एक्स बच जाएगा, एक्स एक्स, और ये हमारा इधर चलाएगा दोस्तों, तो दस में नौ घट जाएगा तो एक बचेगा दोस्तों। तो बोल रहा था कि प्रत्येक पद में क्या जोड़ दे के अनुपात दो अनुपात तीन हो जाए। हम x माने थे, x बराबर बराबर हमारा कितना आया? तो एक आया, यही हमारा आंसर हो गया दोस्तों। तो सही आंसर क्या हुआ? तो ए नंबर हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए दसवें नंबर प्रश्न दोस्तों, दसवां नंबर प्रश्न है, दो संख्याओं में सात और नौ का अनुपात है, प्रत्येक संख्या पांच जोड़ दे तो पर, तो उनमें चार अनुपात पांच हो जाता है, बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए। अब आपसे बड़ी संख्या पूछ रहा है दोस्तों, लेकिन अगर पिछला प्रश्न समझ में आ गया होगा आपका तो ये आसानी से बन जाएगा। देखिए दो संख्याओं सात और नौ है, तो इसको सात एक्स मान लीजिए, एक्स मानना पड़ेगा आपको, ये नौ एक्स है। प्रत्येक संख्या पांच जोड़ दे, इसमें भी पांच जोड़ दीजिए और इसमें भी और पांच जोड़ दीजिए, तो क्या होता है उनमें चार अनुपात पांच का अनुपात हो जाता है, चार बटा पांच का अनुपात हो जाता है। ये तिरछा जोड़ गुना कर देते हैं। अब तिरछा गुना करेंगे तो पांच सत्ते पैंतीस, कितना आएगा? तो पैंतीस एक्स प्लस पांच को पांच से गुना करेंगे, ये पांच को पांच से गुना करेंगे तो ये पच्चीस हो जाएगा, ये बीच में बराबर के चिन्ह दीजिए दोस्तों। उसके बाद क्या होगा, ये चार को नौ एक्स से गुना करेंगे यहाँ से तो चार नौ छत्तीस एक्स हो जाएगा प्लस चार पचे बीस। अब हमारा ये इधर जाएगा और ये हमारा इधर आएगा दोस्तों, तो छत्तीस एक्स में पैंतीस एक्स घटा देंगे तो कितना आएगा, एक्स बचेगा। तो एक्स और ये बीस हमारा इधर आया तो पच्चीस में बीस घटा दिए कितना बचा, पाँच। तो एक्स बराबर हमारा कितना बचा, पाँच। अब बोला कि सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए, तो बड़ी संख्या कौन है, तो नौ है, ठीक है, यहाँ नौ एक्स माने थे तो नौ एक्स बराबर नौ एक्स बराबर नौ, अरे एक्स का मान है पाँच, इसको गुना कर दीजिए और इसको जब गुना करेंगे तो नौ पचे पैंतालीस आ जाएगा दोस्तों। यही हमारा आंसर आ गया। सही आंसर क्या हुआ, तो सी नंबर हुआ दोस्तों।
दोस्तों अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो का लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। मॉर्निंग में दोस्तों मैं आप लोगों के लिए जीके का कुछ क्वेश्चन ला रहा हूँ, अगर आप लोग सपोर्ट कीजिएगा तो मैं उसे रेगुलर रखूंगा। वो सारे ऐसे प्रश्न बताऊंगा जो हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है दोस्तों। तो आप लोग सुबह मॉर्निंग में नौ बजे जरूर देखें जीके प्रश्न। देखिए बोला तीस तीन संख्याओं में दस, पंद्रह, चौबीस का अनुपात में है, यदि तीनों संख्याओं का योग अंठानवे है, नाइन्टी एट हो तो बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए। अब इसमें आपको बड़ी संख्या ज्ञात करने के लिए बोला है दोस्तों। तीन संख्या है, कितना कितना है, ये दस है, एक्स मान लीजिए दोस्तों, आसान हो जाएगा, दस एक्स पंद्रह एक्स प्लस चौबीस एक्स बराबर तीनों संख्याओं का योग नाइन्टी एट है, अंठानवे है, तीनों संख्याओं को जोड़ेंगे तो अंठानवे आ रहा है, नाइन्टी एट आ रहा है। अब इसको जोड़ दीजिए, पंद्रह दस पच्चीस, पच्चीस और चौबीस कितना हो जाएगा उनचास, फोर्टी नाइन एक्स बराबर अंठानवे। तो एक्स बराबर क्या होगा, ये उनचास दूनी अंठानवे, ये कट गया, तो एक्स बराबर कितना आया, दो आया दोस्तों। तो एक्स बराबर दो आया दोस्तों। और आपसे पूछ रहा है बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए, तो बड़ी संख्या कितना है, चौबीस है, और यहाँ कितना माने थे, एक्स माने थे, चौबीस एक्स, तो चौबीस एक्स बराबर कितना आएगा, तो चौबीस और एक्स का मान कितना आया है, तो दो आया। अब इसको गुना कर दीजिए, गुना कर देंगे तो हमारा आ जाएगा अड़तालीस, फोर्टी एट, यही हमारा आंसर हो गया दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। दोस्तों अगर आप लोग पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते होंगे इसका, तो आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लें, डिस्क्रिप्शन में लिंक में डाल दूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और बारहवें प्रश्न को देखते हैं। बारह नंबर प्रश्न दोस्तों, दोस्तों एक बार वीडियो को पॉज कीजिए प्लीज और आप लोग बनाने का कोशिश कीजिए, देखिए आपसे बनता है कि नहीं। ये एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न दोस्तों, और इस तरह का प्रश्न हमेशा बार बार आता है। देखिए बारहवां प्रश्न है आपका, एक विद्यालय में चार सौ विद्यार्थी थे जिनमें लड़के तथा लड़कियां पांच और तीन के अनुपात में थे। पचास लड़कियां और बढ़ गई, अब लड़के तथा लड़कियों का अनुपात क्या हो जाएगा। आप लोग देख लिए होंगे दोस्तों कि, और मुझे उम्मीद है कि आप लोग से बन भी गया होगा, लेकिन चलिए मैं भी बता देता हूं, आप लोग देख लीजिए। ये है पांच और तीन के अनुपात में बॉय और गर्ल, जो है सो पाँच अनुपात तीन में है और दोनों को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा दोस्तों। कितना होगा, आठ। अब आठ कुल छात्र कितना हुआ, तो आठ, और आठ में लड़कियों की संख्या कितना है, तो तीन है दोस्तों, तीन है। तो इस चार सौ विद्यार्थी में कुल विद्यार्थी यानी चार सौ विद्यार्थी में कितनी लड़कियां होगी, तो तीन बटा आठ गुने चार सौ। अब काटिए आठ पच्चे चालीस, एक जीरो, यानी हमारी लड़कियों की संख्या आ गया पचास को तीन से गुना कर दीजिए यानी डेढ़ सौ आ गया दोस्तों। जब लड़कियां ये जो है गर्ल हमारी, ए लड़कियां, लड़कियां लिख दे रहे हैं, लड़कियां जो है सो एक सौ पचास है, तो कुल छात्र चार सौ है, तो लड़के कितना हो जाएगा, तो लड़के हमारा जो है कितना हो जाएगा, तो लड़के डेढ़ सौ हो जाएगा, अढ़ाई सौ हो जाएगा, ठीक है, ये अढ़ाई सौ हो जाएगा लड़के, ये हो गया दोस्तों। अब पूछ रहा है अब लड़के तथा लड़कियों का अनुपात क्या होगा, लड़के तथा लड़कियों का। अब यहाँ से थोड़ा सा इधर कर देते हैं, ये बॉय और ये गर्ल, ठीक है। तो बॉय कितना है, तो अढ़ाई सौ है और गर्ल, और एक चीज और बोल रहा है दोस्तों, एक मिनट, अनुपात में थे पचास लड़कियां और बढ़ जाए, पचास लड़कियां और बढ़ जाए, तो ये हमारा डेढ़ सौ था, तो इसको हम लिख सकते हैं एक सौ पचास, दो सौ लिखते हैं, डायरेक्ट लिख दे सकते हैं, लेकिन हम थोड़ा सा लंबा कर रहे हैं, प्लस पचास, तो ये हमारा आ जाएगा अढ़ाई सौ और ये हमारा आ जाएगा दो सौ। अब इसको काट दीजिए, अगर हम पचास से काटेंगे तो ये हमारा पाँच बार में कट जाएगा और ये हमारा चार बार में कट जाएगा, यानी पाँच अनुपात चार आ गया दोस्तों। कितना आया, तो पाँच अनुपात चार, यही हमारा आंसर हो गया। तो सही आंसर क्या हुआ, तो पाँच अनुपात चार हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए तेरह नंबर प्रश्न दोस्तों, तेरह नंबर प्रश्न है आपका, दो संख्याओं में तीन और दो का अनुपात है जबकि उनका योग डेढ़ सौ है, एक सौ पचास है, छोटी संख्या ज्ञात कीजिए। Three x plus two x बराबर उनका योग कितना है, तो एक सौ पचास है, एक सौ पचास है। अब तीन और दो कितना, वो पाँच एक्स हो गया, पाँच एक्स बराबर एक सौ पचास, तो एक्स बराबर इसको काट दीजिए तो पाँच दिया पंद्रह, कितना आया, तीस आया दोस्तों। तो बोला छोटी संख्या, छोटी संख्या क्या है, टू है, यानी टू एक्स, तो टू एक्स बराबर तो टू टू और एक्स का मान यहाँ तीस आया, तीस से गुना कर दीजिए, कितना आ जाएगा, साठ आ जाएगा दोस्तों। यही हमारा आंसर हो गया। तो सही आंसर क्या हुआ, तो सी नंबर हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। सुबह में आप लोगों के लिए जीके क्लास लेके आ रहा हूं दोस्तों, आप लोग सपोर्ट कीजिए।
अब देखिए चौदह नंबर प्रश्न दोस्तों, चौदह नंबर प्रश्न है, एक संख्या का पच्चीस परसेंट दूसरी संख्या का बीस परसेंट के बराबर है, दोनों संख्याओं में अनुपात ज्ञात कीजिए। अब एक संख्या का पच्चीस परसेंट मान लीजिए एक्स है, एक संख्या एक्स है, इसका पच्चीस परसेंट, तो पच्चीस और परसेंट बटा में सौ लिख दीजिए, बराबर दूसरी संख्या के बीस परसेंट के बराबर है, यहाँ बराबर के चिन्ह दे दिए। दूसरी संख्या वाई मान लीजिए, अब बीस परसेंट परसेंट में है तो बटा में सौ लिख देंगे। अब काट दीजिए बीस पच्चीस सौ, और ये काटिए पच्चीस चौके सौ। अब क्या आ गया दोस्तों, तो देखिए आप इसको ऐसे लिख, ये तिरछा गुना हो जाएगा, क्या होगा, तिरछा गुना हो जाएगा। तो हम ऐसे इसको लिख सकते हैं, ये फाइव एक्स, फाइव एक्स बराबर ये फोर वाई, चार वाई। अब x बराबर हमारा हो जाएगा चार और y बराबर हो जाएगा पाँच, ठीक है। तो x और y ये कितना हो गया दोस्तों, ये हमारा हो जाएगा चार अनुपात पाँच, ये हमारा आंसर हो गया। तो सही आंसर क्या हुआ दोस्तों, चार अनुपात पाँच। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दो दोस्तों। सुबह का जीके नौ बजे देखना जरूर ना भूलें। चलिए कल मिलते हैं, थैंक यू.